Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video में हमने नाइन्थ क्लास का जब geography का test लिया था तो उसमें भी दो चैप्टर का ही test लिया था। इसके बाद के दो चैप्टर जो हैं उनका test आज होगा और आपके नाइन्थ क्लास की रिवीजन जो है वो आपकी complete हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी तैयारी बहुत मजबूत हो जाती है। आप लोग एग्जाम में इतने अच्छे से तैयार होकर जाओगे कि नौकरी जो है वो आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का test. कॉपी पेन लेकर बैठिए, अपने आंसर जो है वो लगाते जाइएगा कि कितने आप सही करते हैं और कितने गलत। बिल्कुल ईमानदारी के साथ ही करना है, ठीक है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। क्वेश्चन वन देखिए, सिंधु नदी की मुख्य सहायक नदी नहीं है। सिंधु नदी की मुख्य सहायक नदी नहीं है। रावी, व्यास, बेड़च और झेलम। तो इनमें से सिंधु की सहायक नदी कौन सी नहीं है? देखिए यूट्यूब पर कोई प्रॉब्लम आ रही है, यदि किसी के पास नोटिफिकेशन नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आप लोग जब भी आपके पास वीडियो आ जाता है आप लोग तब इस test को कर लीजिएगा। सिंधु नदी की मुख्य सहायक नदी कौन सी नहीं है? तो बिल्कुल आप लोगों ने लगा लिया होगा। आप लोगों ने यदि लगाया है आंसर सी तो आपका बिल्कुल सही है। रावी, ब्यास और झेलम, चिनाब ये सिंधु की सहायक नदियां हैं। तो बिल्कुल चीटिंग नहीं करनी है, ईमानदारी से अपने मार्क्स जो है वो खुद को देने हैं। निम्न में से विंध्याचल से यमुना की कौन सी सहायक नदी का उद्भव नहीं हुआ है? चंबल, बेतवा, हिंडौन और केन। तो क्या रहेगा आपका आंसर? फटाफट से सोचिए। यहाँ पर तो बिल्कुल माइंड में क्लिक कर जाना चाहिए कि आंसर क्या रहने वाला है। तो विंध्याचल से यमुना की कौन सी सहायक नदी का उद्भव नहीं हुआ है? तो बिल्कुल आंसर क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हिंडौन। चलिए नेक्स्ट देखिए, बांग्लादेश में गंगा की शाखा से निर्मित नदी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन देखिए, सांगपो, हुगली, पद्मा और मधुमती। तो फटाफट से अपना सही आंसर जो है वो सोचिए कि बांग्लादेश में गंगा की शाखा से निर्मित नदी को किस नाम से जानते हैं।
तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या रहने वाला है। तो आप लोगों ने लगा लिया होगा आंसर। अब इसका सही आंसर जो है वो देखिए, आंसर है पद्मा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फोर, ब्रह्मपुत्र नदी को उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है? जहां से ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है वहां ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जानते हैं? सांगपो के नाम से, पद्मा के नाम से, हुगली के नाम से या मधुमती के नाम से? तो फटाफट से आंसर सोचिए कि ब्रह्मपुत्र नदी को उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है। तो यह आंसर जो है वो क्या रहने वाला है? तो बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सांगपो। तो आई होप सबके अभी तक बिल्कुल राइट गए होंगे सभी। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी नहीं है दामोदर, नर्मदा, कृष्णा और कावेरी। तो इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? तो आंसर है इसका नर्मदा। नर्मदा जो है वह बंगाल की खाड़ी में न गिरकर कहाँ गिरती है? अरब सागर में गिरती है। इसके अलावा दामोदर, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, ठीक है, ये सभी नदियां जो हैं वो बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती हैं। नेक्स्ट है दक्षिण की गंगा कही जाने वाली नदी का उद्गम स्थल है महाराष्ट्र से, कर्नाटक से, मध्य प्रदेश से या तमिलनाडु से। तो यहाँ पर एक आंसर तो आपको ये आना चाहिए कि दक्षिण की गंगा किसे कहते हैं, ठीक है, तो जिसे कहते हैं उस नदी का उद्गम स्थल कौन सा है। तो दो क्वेश्चन आपको डायरेक्ट यहाँ पूछ लिए गए हैं, फटाफट से बताइए महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश या तमिलनाडु। देखो आपके क्वेश्चन जो हैं वो बिल्कुल यहीं से आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो कोई बच्चा ऐसा कहेगा कि बिल्कुल यही लाइन जो है वो आपके एग्जाम में आ जाए, इस तरीके के पूछे जाएंगे, ठीक है। कंसेप्ट जो है वो यही रहने वाले हैं, घुमाकर बस ऑप्शन जो है वो आपको दे दिए जाएंगे। तो कंफ्यूज नहीं होना है, आपको चीजों को रटना नहीं है, चीजों को समझकर और फिर याद करना है। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? दक्षिण की गंगा कहे जाने वाली नदी कौन सी है? कावेरी नदी, ठीक है। तो इसका उद्गम क्या है? कर्नाटक से, ठीक है, कर्नाटक के कुर्ग जिले से। चलिए, दक्षिण का उद्यान कहे जाने वाला जिला किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है? तो बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, कृष्णा नदी, महानदी, भीमा नदी या कावेरी नदी। दक्षिण का उद्यान कहे जाने वाला जिला, पहले तो ये पता होना चाहिए, तो वह जिला किस नदी के डेल्टा पर बसा हुआ है? तो यहाँ पर भी आपसे दो क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। तो आज हमको बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, लगभग 40 क्वेश्चन करने हैं, फटाफट से आंसर दीजिए।
तो जिसने बिल्कुल पीडीएफ से बहुत अच्छे से समझकर याद कर लिए हैं क्वेश्चन या यूट्यूब चैनल से ही याद किए हैं, उन बच्चों ने आंसर लगाया होगा कावेरी नदी, ठीक है। दक्षिण का उद्यान जो है किसे कहते हैं? तंजावुर जिले को कहते हैं और यह कावेरी नदी के डेल्टा पर बसा हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखिए, किस झील का निर्माण शांत ज्वालामुखी के मुख से हुआ है? लोनार झील, वुलर झील, कोलेरो झील और चिल्का झील। तो किस झील का निर्माण जो है वह शांत ज्वालामुखी के मुख से हुआ है? तो फटाफट से सोचिए, आप लोगों ने बिल्कुल अच्छे से समझ के याद किया है। तो यह आंसर जो है वो बिल्कुल क्या रहेगा? आंसर रहेगा लोनार झील, जिसका निर्माण कैसे हुआ है? शांत ज्वालामुखी के मुख में पानी भरने से हुआ है, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो चिल्का झील है, ठीक है, पुलिकट झील है और जो केरल के तट पर वेम्बनाड झील है, इनका निर्माण जो है वो बालू मिट्टी के टीलों से बनकर हुआ है, उसके अंदर पानी भरने से। भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है? पंद्रह दो सौ किलोमीटर, सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर या दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। तो फटाफट से अपना सही आंसर लगाइए। भारत का पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण का कितना विस्तार है, बहुत अच्छे से याद रहना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का फटाफट से ऑप्शन लिखिए, ए, बी, सी या डी। तो यहाँ आंसर जो है क्या रहेगा? बिल्कुल यहाँ टाइम नहीं दूँगी क्योंकि आंसर बहुत इजी है। आंसर क्या है? ऑप्शन डी 2933 किलोमीटर, ठीक है। और 3214 किलोमीटर जो है उत्तर से दक्षिण तक का विस्तार है। डूंगरपुर बांसवाड़ा के मध्य कौन सी नदी सीमा बनाती है? साबरमती नदी, चंबल नदी, माही नदी या बनास नदी? तो डूंगरपुर बांसवाड़ा के बीच में जो नदी सीमा बनाती है वो कौन सी नदी है? वो नदी है माही नदी। चलिए सभी का सही रहा होगा। क्वेश्चन 11 देखिए, बाद में देखूँगी मैं सभी के कमेंट कि किस किस के सही रहे। झेलम नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध नगर बसा हुआ है? श्री गंगानगर, श्रीनगर, कश्मीर या चंडीगढ़। तो जो बच्चे रेगुलर हैं उनके तो बहुत अच्छे मार्क्स भी आते हैं और वो लोग बहुत ही शिद्दत के साथ पढ़ाई भी कर रहे हैं, ठीक है। तो सभी के नाम जो है वो मुझे याद हैं। झेलम नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध नगर बसा हुआ है? श्री गंगानगर, श्रीनगर, कश्मीर या चंडीगढ़।
तो यहाँ पर जो आंसर आप लोगों ने लगाया, आंसर श्रीनगर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व, यमुना किस प्रसिद्ध नगर के निकट गंगा में गिर जाती है? इलाहाबाद के निकट, अहमदाबाद के निकट, इलाहाबाद के निकट या हैदराबाद के निकट? तो चलिए इसका आंसर जो है वह भी बहुत ही आसान है कि यमुना जो है वह गंगा से मिलती है कहाँ पर? इलाहाबाद में, ठीक है। देख, तो ये क्या है, ये गलत लिखा हुआ है इलाहाबाद, ठीक, ये क्या है इलाहाबाद, ये सही है ऑप्शन सी। दक्षिण दिशा से कौन सी नदी गंगा में गिरती है? गंडक, गोमती, महानंदा या इनमें से कोई नहीं। दक्षिण दिशा से कौन सी नदी गंगा में गिरती है? तो गंगा की सभी सहायक नदियाँ सभी को याद होंगी। तो अब सोचिए कि उत्तर से कौन सी नदियाँ आकर गंगा में मिल रही हैं और दक्षिण से कौन सी मिल रही है। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? गंडक, गोमती, महानंदा या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर रहेगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। वो क्यों रहेगा? क्योंकि दक्षिण से एकमात्र सोन नदी जो है वह गंगा में आकर मिल रही है। इसके अलावा गंगा की और भी सहायक नदियाँ हैं, गंडक, गोमती, महानंदा, रामगंगा, ठीक है। ये सभी नदियाँ जो हैं वह कहाँ से मिल रही हैं? उत्तर से मिल रही हैं। माही नदी की सहायक नदियाँ कौन सी हैं? सोम है, अंबा, जाखम या उपरोक्त सभी। तो बहुत ध्यान से ही आपको देखना है कि माही नदी की सहायक नदियाँ कौन सी हैं। सोम, अंबा, जाखम या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आंसर जो है वो बिल्कुल क्या है? Option number D, Som, Amba, Jakham, ये तीनों ही माही की सहायक नदियाँ हैं। नेक्स्ट है, rajasthan में बहने वाली आंतरिक अपवाह क्रम की नदी नहीं है। कांतली, मेंधा, कांकनी और खारी। तो जिनके सही जा रहे हैं इसका मतलब बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। और अब भी अगर किसी के गलत जा रहे हैं और जिसने यूट्यूब पर भी पढ़ाई नहीं की है, पीडीएफ भी नहीं ली है, तो अब भी आप ले सकते हो, क्योंकि ये आप अपनी नौकरी के साथ ही खिलवाड़ करोगे।
तो देखिए पढ़ाई जो है वह आपको बिल्कुल करनी चाहिए, बहुत ही ढंग से करनी चाहिए, क्योंकि पास तो लगभग सभी बच्चे ही हो जाएँगे। ठीक है, कंपटीशन जो है वो अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तो आपको मार्क्स जो है वो हंड्रेड प्लस तो लाने ही होंगे। तो यहाँ आंसर जो रहेगा वो रहेगा खारी। rajasthan में बहने वाली आंतरिक अपवाह क्रम की नदी नहीं है खारी। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कहाँ स्थित है? फुलेरा के निकट, डीडवाना के निकट, बीगोद के निकट या इनमें से कोई नहीं? तो सर ने देखिए डीडवाना कर दिया है, डीडवाना है और ये बीगोद है। ठीक है, तो आपको ये पता होनी चाहिए कि ये जगह कहाँ है और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कहाँ स्थित है। यहाँ पर भी दो ही क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। सबसे पहले पता होना चाहिए सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तो वो कौन सी है? सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांभर झील। ठीक है, भारत की क्या, वो तो विश्व की ही सबसे बड़ी है। तो ये झील कहाँ स्थित है? बीगोद के निकट है, इन डीडवाना के निकट है या फुलेरा के निकट है? तो चलिए आप लोगों के आंसर आ गए। अब इसका सही आंसर है फुलेरा के निकट। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा देखते डीडवाना जो है वो नागौर में है, बीगोद भीलवाड़ा में है, तो आंसर जो है वो आपको पता चल जाता। नेक्स्ट सेवनटीन है, सही युग्म नहीं है। ताप्ती बैतूल जिला से, नर्मदा अमरकंटक से, गोदावरी नासिक के निकट से, कृष्णा त्र्यंबकम पठार से। तो कौन सी नदियाँ कहाँ से निकल रही हैं ये भी आप लोगों ने बिल्कुल याद किया होगा, समझा होगा। चलिए तो आप लोगों के आंसर आ गए हैं। अब देखिए ताप्ती जो है वो बैतूल जिला से बिल्कुल सही है, नर्मदा अमरकंटक से ये भी सही है, गोदावरी नासिक के निकट से है और कृष्णा जो है वह महाबलेश्वर से है, त्र्यंबकम पठार से नहीं। तो ये आंसर जो है वो गलत हो जाता है, यानी डी ऑप्शन जो है ये मेल जो है वह गलत है। नेक्स्ट एटीन है, rajasthan की खारे पानी की झील नहीं है। कछोर, कायलाना, खोसा और कामबोध। अब आपने खारे पानी की सभी झीलें तो याद कर ली होंगी, ठीक है। यहाँ क्या पूछा है, खारे पानी की झील इनमें से कौन सी नहीं है?
देखिए RBSE की बुक के अंदर से ही ये सारे प्रश्न हैं, कहीं भी बाहर से नहीं है, ठीक है। ना ही आपको बिल्कुल एक्स्ट्रा पढ़ाया जा रहा है जो कि आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है और फिर भी आप लोगों को पढ़ना पड़ रहा है। बिल्कुल आप लोग वही चीज पढ़ रहे हो जो आपके केवल एग्जाम में पूछी जाएगी। इसके अलावा आप लोगों से इतना ज्यादा नहीं पूछा जाएगा कि आप लोग इतनी ज्यादा पढ़ाई, पता नहीं कौन-कौन सी बुक जो है वो आप पढ़ने लग जाओ, ठीक है। वही पढ़ो जिससे कि आप एग्जाम क्रैक कर पाओ, अच्छे मार्क्स ला पाओ। तो RBSE जो है वही आपके सिलेबस में मेंशन है, तो इससे बाहर आप लोगों को नहीं पढ़ना है। तो खारे पानी की झील जो है वो कौन सी नहीं है? आंसर है कायलाना, ठीक है। चंबल नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक पहाड़ी से, जनापाव पहाड़ी से, मुरादगंज के निकट या इनमें से कोई नहीं। तो क्या रहने वाला है आपका आंसर? फटाफट से सोचिए। चंबल नदी के बारे में तो आपने पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, तो फटाफट से अपना सही आंसर जो है वो लगा दें। तो बिल्कुल आंसर जो है ऑप्शन बी है और यही आप लोगों ने लगाया होगा जनापाव पहाड़ी से, ठीक है। चंबल नदी मध्य प्रदेश की विंध्याचल की जनापाव पहाड़ी से इसका उद्गम होता है, ठीक है, मऊ के पास से। जयसमंद झील के मध्य स्थित सबसे छोटे टापू का क्या नाम है? बाबा का भागड़ा, प्यारी, प्रेयसी या कांकरोली? तो सोचिए फटाफट से इसका सही उत्तर क्या रहने वाला है आपका आंसर। तो बिल्कुल आंसर जो है वो आप लोगों ने लगाया बी ऑप्शन प्यारी, ठीक है। थोड़ा सा पता होना चाहिए कि जयसमंद झील कहाँ पर है, उदयपुर में है। और देखिए जयसमंद झील के बारे में ये भी पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी कृत्रिम झील है ये, ठीक है, कृत्रिम झील है जयसमंद झील, मीठे पानी की, याद रखिएगा। और सबसे बड़ा टापू जो है वो बाबा का भागड़ा है और सबसे छोटा जो है वो प्यारी है। भारतीय प्रायद्वीपीय पठार की अधिकतम लंबाई कितनी है? 600 किलोमीटर, 1800 किलोमीटर, 1400 किलोमीटर या 1200 किलोमीटर?
तो आंसर जो है राइट है ऑप्शन नंबर बी 1800 किलोमीटर। भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है? आप चारों ऑप्शन जो है वो देख लीजिए और ध्यान से इनको सोचिए कौन सा आंसर सही होगा। भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है? अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। इसी तरीके से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर या सत्तानवे डिग्री सात मिनट से अड़सठ डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। लास्ट है ऑप्शन डी अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पश्चिमी देशांतर। तो यहाँ आंसर जो है वो क्या रहेगा? मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार आप लोगों ने लगा लिया। अब इसका सही आंसर जो है वो मैं आपको बताती हूँ, ऑप्शन ए, ठीक है। सबसे पहले तो पूर्वी देशांतर होगा अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक, ठीक है। इसके अलावा डी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता था क्योंकि भारत जो है वह पूर्वी देशांतर में है। भारत की स्थलीय सीमा से सटा पड़ोसी देश नहीं है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका या म्यांमार। तो फटाफट से अपना आंसर जो है सही आंसर आपको ढूंढना है। और देखिए क्वेश्चन हमको फोर्टी करने हैं, काफी क्वेश्चन है, फटाफट से सही आंसर जो है वो लगाइए। आंसर बिल्कुल आंसर है श्रीलंका, ठीक है। यह स्थलीय सीमा से सटा पड़ोसी देश नहीं है, ठीक है। किससे है? जलीय सीमा से है। देश के संपूर्ण क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत मैदानी भाग है? दस पॉइंट पाँच प्रतिशत, अठारह पॉइंट छह प्रतिशत, सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत या तैतालीस प्रतिशत। फटाफट से आंसर लगाइए अपना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के आगे लिख कर कि ऑप्शन ए है राइट, ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है या डी है।
तो ये चारों ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पूछा है मैदानी भाग, तो यहाँ आंसर जो है वो क्या रहेगा? ऑप्शन डी 43%। ठीक है, दस पॉइंट पाँच परसेंट जो है वो क्या है? पर्वतीय क्षेत्र है। 18.6 जो है वो क्या है? पहाड़ी क्षेत्र है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 25, बृहद हिमालय के प्रमुख शीर्ष पर्वत कौन से नहीं है? माउंट एवरेस्ट, नंगा पर्वत, नंदा देवी या धौलाधर। तो यहाँ पर आंसर जो रहेगा बृहद हिमालय के प्रमुख शीर्ष पर्वत कौन सा नहीं है। फटाफट से लगाइए अपने आंसर, माउंट एवरेस्ट, नंगा पर्वत, नंदा देवी या धौलाधर। तो यहाँ आंसर जो है क्या रहेगा कि बृहद हिमालय की शीर्ष पर्वत जो है वो माउंट एवरेस्ट है, नंगा पर्वत है, नंदा देवी है, लेकिन धौलाधर नहीं है। धौलाधर जो है वह मध्य हिमालय का शीर्ष पर्वत है। ठीक है, धौलाधर और पीर पंजाल। ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी जो मुख्य नदी के प्रवाह के विपरीत दिशा से आती है, लोहित, मानस, कपिली या धनसिरी। तो ब्रह्मपुत्र नदी की सभी सहायक नदियाँ याद रहनी चाहिए, याद की होंगी आपने। तो यहाँ विपरीत दिशा से कौन सी आती है? तो यहाँ पर जो आंसर है जिसने लगाया है ऑप्शन नंबर ए लोहित, तो ये सही है। वृहद हिमालय क्षेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से नहीं हैं? जोजिला दर्रा, बनिहाल दर्रा, नीतीला दर्रा या मानाला दर्रा। तो वृहद हिमालय क्षेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से नहीं है? इसमें से एक जो है वो है वृहद हिमालय क्षेत्र का दर्रा नहीं है, तो वो कौन सा है? तो क्या रहने वाला है आपका सही आंसर? आप लोगों ने सोच लिया होगा। तो चलिए अब मैं बता देती हूँ आप सभी को किसका सही आंसर क्या है। इसका आंसर है बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा, ये किसके हैं? लघु हिमालय के, ठीक है, जिसे हम मध्य हिमालय या हिमाचल हिमालय भी कहते हैं। इसके अलावा जोजिला दर्रा, नीतिला और मानाला, ये वृहद हिमालय जिसे हिमाद्री भी कहते हैं, आंतरिक हिमालय भी कहते हैं, महान हिमालय भी कहते हैं, इसके दर्रे हैं। उप हिमालय का फैलाव का सीमांकन किस नदी से संबंधित है? गिलगित नदी, तिस्ता नदी, सांगपो नदी या इनमें से कोई नहीं।
अब उप हिमालय जो है वो किसे कहते हैं? हम शिवालिक की बात कर रहे हैं, बाहरी हिमालय भी कहते हैं इसको, उप हिमालय भी कहते हैं, ठीक है, नवीन हिमालय भी कहते हैं। तो इसका फैलाव का जो सीमांकन है वो किस नदी से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर है वो बिल्कुल आंसर है तिस्ता नदी, ठीक है, जम्मू पहाड़ी से तिस्ता नदी तक उप हिमालय का फैलाव है। शिवालिक श्रेणियों में नदियों के कटाव से निर्मित चौड़े क्षेत्र जहां जलोढ़ जमाव से ऊंचे घाटी मैदान निर्मित हो जाते हैं, बिल्कुल हो जाते हैं। तो किस नाम से जानते हैं हम इनको? द्वार, दून, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो सोचिए सही आंसर इसका। तो यहाँ पर आंसर जो है यदि आपने लगाया है ऑप्शन ए तो ये भी है आंसर, और ऑप्शन बी लगाया है वह भी है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही रहेगा, ठीक है, द्वार और दून कहते हैं। चलिए 1947 के बाद जब भारत का विभाजन, भारत आजाद हुआ, भारत के उत्तरी मैदान को किन नदियों के मैदान के रूप में प्रदर्शित किया जाता है? गंगा सिंधु, सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र या सतलज गंगा। जिस बच्चे ने RBSE की बुक को फॉलो किया है वो बिल्कुल बेसिक जानते हैं हर चीज का, तो उनके सामने कोई भी क्वेश्चन आता है बहुत अच्छे से उनको कर लेंगे। तो देखिए ऐसे ही पूछ लिया जाएगा कि भारत की आजादी के बाद भारत के उत्तरी मैदान को किन नदियों के नाम से जानते हैं, तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा बिल्कुल, चलिए सबके आ गए हैं आंसर। आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है, सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र। पहले यहाँ पर क्या था? सिंधु। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 31, सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान भौगोलिक रूप से किस प्रकार का आकार बनाता है? फटाफट से बताओ, त्रिभुजाकार, चतुर्भा, चतुर्भुजाकार, धनुषाकार या षटकोणीय। तो फटाफट से इसका आंसर बताओ क्वेश्चन नंबर 31 का ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो बिल्कुल देखकर ही पता चल गया होगा आपको, इसमें टाइम बिल्कुल किसी को नहीं लगेगा। और आंसर है सही इसका ऑप्शन नंबर सी। चलिए आज तो फटाफट से आंसर जो है वो आप लोग लगा रहे हैं। क्वेश्चन थर्टी टू, भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेशों में से किस प्रदेश में दलदली क्षेत्र पाए जाते हैं? भाबर में, तराई में, बांगर में या खादर में? तो आंसर जो है वो क्या रहेगा? सबके आ गए हैं, सभी के अभी तक सही गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर हम लोग आ गए हैं। आज तो काफी क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। आंसर बिल्कुल सही है ऑप्शन बी तराई। कास व हाथी घास आदि भारत के उत्तरी मैदान में किस प्रदेश की विशेषता है? भाबर, तराई, बांगर या खादर? तो क्या रहेगा इसका सही आंसर? यदि आप लोग यहाँ पर test नहीं देते तो आप ये आधा या एक घंटा पढ़ाई का बिल्कुल नहीं निकालते, ठीक है। तो test जो होता है वो क्या होता है? ये एक पढ़ाई करने का एक तरीका होता है जो हमें बैठा देता है कि हाँ अब हमें test देना है, और अगर मैं test नहीं लूंगी तो आप लोग इतने शिद्दत से नहीं पढ़ोगे। क्वेश्चन थर्टी थ्री जो है इसका आंसर जो है क्या है? आंसर है ऑप्शन बी। तो जिसके सही हैं वो क्या करेंगे, अपने आप को एक मार्क्स जरूर देंगे। नवीन तलछट व कांप से निर्मित भारत के मैदान को क्या कहा जाता है? भाबर, तराई, बांगर या खादर? तो शब्द ही आ गया है, देखिए नवीन तलछट, नवीन आ गया, तो बिल्कुल फटाफट से आंसर जो है वो आप आ जाना चाहिए सभी का। तो उस मैदान को हम क्या कहेंगे? चलिए लगभग सभी के आंसर आ चुके हैं। आंसर क्या रहेगा? आता है तो आप लोग फटाफट से करते हैं। आंसर ऑप्शन नंबर डी है खादर। Rajasthan को प्रशासनिक आधार पर कितने तहसीलों में बांटा गया है? 144 तहसीलों में, 244 तहसीलों में, 108 तहसीलों में या इनमें से कोई नहीं?
देखिए, कई बार बहुत ही आसान प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में आएँगे, आपने देखे भी होंगे कि कितने आसान क्वेश्चन भी आते हैं और कई बार बहुत ज़्यादा टफ भी आते हैं। तो एग्जामिनर जो है ना तो क्वेश्चन ऐसे देता है कि सभी कर लें और ना ही क्वेश्चन ऐसे देता है कि कोई ना कर पाए। तो बिल्कुल लेवल जो है वो बहुत हार्ड भी होता है और आसान भी होता है। ठीक है, इसी तरीके से हम भी यहाँ पर लेकर चल रहे हैं। तो आंसर है ऑप्शन नंबर बी 244 तहसील। बारां व कोटा में कांपीय बेसिन भाग में कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? मुकुंदरा पहाड़ियां, बूंदी पहाड़ियां, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। बारां व कोटा में कांपीय बेसिन भाग में कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? मुकुंदरा पहाड़ियां, बूंदी पहाड़ियां, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन 36 का ऑप्शन ए मुकुंदरा पहाड़ियां, ऑप्शन बी बूंदी पहाड़ियां, ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जिसने लगाया है आंसर ऑप्शन नंबर सी, तो वो सही है। ऊपरमाल संबंधित है भैंसरोडगढ़ से, बिजोलिया से, उपरोक्त दोनों से या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ऊपरमाल संबंधित है भैंसरोडगढ़ और बिजोलिया से। हाड़ौती हाड़ौती का पठार किन जिलों में विस्तारित नहीं है? बारां जिले में, बूंदी जिले में, कोटा जिले में या भीलवाड़ा में? तो किन जिलों को कहते हैं हाड़ौती का पठार? हाड़ौती क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? हाड़ौती क्षेत्र के अंतर्गत बारां, बूंदी, कोटा, भीलवाड़ा, इसमें से कौन से जिले आते हैं? यदि आपको वो पता है तो ये भी पता चल जाएगा कि यहाँ पर कौन सा आपका राइट होगा। तो यहाँ बिल्कुल क्या होगा? भीलवाड़ा। ये क्या है? यह हाड़ौती क्षेत्र में नहीं आता है। यहाँ होता अगर झालावाड़ तो ये चारों ही आपके आंसर सही हो जाते। Rajasthan के आंतरिक अप, अपवाह यानी प्रवाह क्षेत्र के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? भावर, बांगड़, बागर और खादर। Rajasthan के आंतरिक अपवाह के क्षेत्र को क्या कहते हैं? भावर कहते हैं, बांगड़ कहते हैं, बांगर कहते हैं या खादर कहते हैं?
तो सोचिए सही आंसर क्या रहने वाला है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी और सी, इन दोनों में ही आप लोग कंफ्यूज रहेंगे, तो फटाफट से आंसर लगाइए। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी, जिसने लगाया ऑप्शन बी बांगड़, तो वो बिल्कुल सही है, ठीक है। एक होता है बागड़ प्रदेश, तो जो लूनी बेसिन है वो है बागड़ प्रदेश, ठीक है, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के पास का क्षेत्र वो है बागड़, ये क्या है बांगड़। तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा। यहाँ पर अगर लिखा होता है rajasthan के शेखावटी अंतः प्रवाही जो प्रदेश है उसको क्या कहा जाता है, तब भी आंसर होता है बांगड़, ठीक है। चलिए आज के अंतिम प्रश्न पर आ गए हैं। rajasthan की झील जो टेथिस सागर का अवशेष नहीं माना जाता है, सांबर झील, पचपदरा झील, कोलायत झील या लूण करणसर झील, ठीक है। तो टेथिस सागर का अवशेष है तो सभी खारे पानी की झीलें होंगी, तो यहाँ पर कौन सी नहीं है ऐसा पूछा गया है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सभी का सही होना चाहिए। फोर्टी में से कितने आप लोगों के राइट जाएँगे आप लोगों को ये भी बताना है। तो बिल्कुल जिसने लगाया ऑप्शन नंबर सी, यह टेथिस सागर का हिस्सा नहीं है। सांबर झील, पंचपदरा झील और लूणकरणसर ये सब क्या है, टेथिस सागर के अवशेष हैं, rajasthan की झीलें हैं खारे पानी की। तो आप लोगों ने कितने सही किए हैं एक तो आप ये बताएँगे, क्योंकि मैं सभी बच्चों के बिल्कुल देखने वाली हूँ और नेक्स्ट जो test होगा उसमें सभी बच्चों के नाम जो है लूँगी जिनके मार्क्स 40 में से 38, 37 तक आ रहे हैं, यानी 37, 38, 39 और 40, ठीक है। इन चार लाइनों में यदि आपके आ रहे हैं तो उनके नाम जो है वो बिल्कुल लूँगी। तो नाम लेने का मतलब यही है कि तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे हैं और बाकी बच्चे जो हैं जिनके नहीं आते हैं वो भी उनके नामों को जानें कि कैसे बच्चे जो हैं वो पढ़ाई कर रहे हैं, कैसे जॉब जो है वो ली जाती है, ठीक है। मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे ही इतनी आसानी से कुछ भी नहीं मिलता है। तो चलिए नेक्स्ट test की सूचना वो भी आपको मिल जाएगी। नाइन्थ क्लास तक की geography आप लोग पढ़ चुके, रिवीजन कर चुके, test दे चुके, ठीक है। टेंथ क्लास का test जो है अब हम वो स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आपको सूचना दे दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट test में। Thank you.